स्वागत है आप सभी का, मैं हूं गीतू चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करते इस वक्त बड़ी खबर, Delhi से वापस लौटेंगे सीएम bhupesh baghel. दोपहर 2 बजे के बाद होगी सीएम भूपेश की वापसी। सीएम के साथ प्रदेश के नेताओं की भी वापसी होगी। कल Delhi में rahul gandhi के साथ बैठक हुई थी। अगले हफ्ते प्रदेश के दौरे पर आ सकते हैं rahul gandhi. दोपहर 2 बजे के बाद पहुंचेंगे सीएम bhupesh baghel. सीएम के साथ प्रदेश के नेताओं की भी वापसी होगी। कल Delhi में rahul gandhi के साथ बैठक हुई थी। अगले हफ्ते प्रदेश के दौरे पर आ सकते हैं rahul gandhi. Delhi से वापस लौटेंगे सीएम bhupesh baghel. उनके साथ जो बाकी नेता गए थे वो भी वापस पहुंचेंगे और इसके साथ साथ अगले हफ्ते rahul gandhi प्रदेश के दौरे पर आ सकते हैं। सीएम के साथ प्रदेश के नेताओं की भी वापसी हो रही है। दोपहर 2 बजे के बाद सभी रायपुर वापस आएंगे। कल Delhi में rahul gandhi के साथ बैठक हुई थी। अगले हफ्ते प्रदेश के दौरे पर आ सकते हैं rahul gandhi. Delhi से वापस लौटेंगे सीएम bhupesh baghel. Delhi से वापस रायपुर पहुंचेंगे सभी विधायकों के साथ जो उनके साथ कल मौजूद थे Delhi में। सीएम के साथ प्रदेश के नेताओं की भी वापसी होगी। अगले हफ्ते rahul gandhi का छत्तीसगढ़ दौरा हो सकता है।
छत्तीसगढ़ का सियासी संग्राम Delhi पहुंचा। 50 से ज्यादा विधायकों ने Delhi में डेरा डाल दिया। सुबह से शाम तक बैठकों का ताबड़तोड़ दौर जारी रहा। 4 दिनों के अंदर दूसरी बार rahul gandhi के साथ मुख्यमंत्री bhupesh baghel की मुलाकात हुई। बैठक 3 घंटे से भी ज्यादा लंबी चली, जिसके बाद कयासों का बाजार गर्म हो गया। लेकिन जैसे ही बैठक के बाद मुख्यमंत्री bhupesh baghel बाहर निकले, ये साफ हो गया बघेल के सामने कोई चुनौती नहीं है।
मुख्यमंत्री हाईकमान ने बनाया है और इसके बारे में पुनिया जी ने आपको परसों कह दिया है, परसों नरसों स्पष्ट कर दिया है। देखिए, मेरा वर्षन तो यह है कि हाईकमान ने मुझे बनाया है और जब तक हाईकमान चाहेंगे मैं मुख्यमंत्री रहूंगा। पुनिया जी ने कहा, उस वर्षन को भी जानते हैं, उसके बाद कोई बात रहने रह जाता है।
बैठक में छत्तीसगढ़ के विकास कार्यों को लेकर चर्चा हुई। इसके साथ ही बैठक में सीएम बघेल ने rahul gandhi को छत्तीसगढ़ आने का न्योता दिया, जिसे rahul gandhi ने स्वीकार कर लिया। अगले हफ्ते rahul gandhi छत्तीसगढ़ का दौरा करेंगे।
छत्तीसगढ़ की जनता, छत्तीसगढ़ के congress जन, छत्तीसगढ़ के जनप्रतिनिधि सब लोग मिलना चाहते हैं और अपने अपने जो क्षेत्र में जो काम किए हैं उसे आपसे अवगत कराना चाहते हैं। तो बहुत ही कृपापूर्वक राहुल जी मेरे आमंत्रण को स्वीकार किए और अगले सप्ताह बस्तर से दौरा करेंगे। कम से कम 2 दिन बस्तर में रुकेंगे, 2 दिन मैदानी हिस्से में भी आएंगे, 2 दिन फिर सरगुजा के एरिया में जाएंगे। तो लगभग मैं समझता हूं कि आने वाले समय में 3 दौरा होंगे जिसमें कम से कम 2-2 दिन रुकेंगे।
विभिन्न योजनाओं के बारे में जानकारी लेंगे, क्योंकि अब गुजरात मॉडल फेल हो चुका है, छत्तीसगढ़ मॉडल देश के सामने प्रस्तुत करना है। तो राहुल जी के दिशा निर्देश में जो योजनाएं छत्तीसगढ़ में संचालित हो रही है उसे देखने वो आ रहे हैं।
rahul gandhi के साथ सीएम बघेल की 3 घंटे से ज्यादा लंबी बैठक हुई, जिसमें वेणुगोपाल, प्रियंका गांधी और पीएल पुनिया भी मौजूद रहे। 2.5 साल के फॉर्मूले पर पुनिया ने फिर दोहराया कि ऐसी कोई बात है ही नहीं।
पीएल पुनिया साहब भी लगातार मैराथन इस बैठक में मौजूद है। पुनिया साहब क्या कहेंगे, मैंने आपको देखा कि इस बैठक में क्या निकला है इतनी बड़ी बैठक के बाद।
देखिए, बहुत विस्तार से चर्चा हुई है और उसमें मैं विकास कामों के बारे में, अगले विजिट के बारे में, बस्तर में क्या हो रहा है विशेष रूप से उसके बारे में, सरगुजा दूसरा ट्राइबल एरिया है उसके बारे में बहुत विस्तार से चर्चा हुई है। और राहुल जी ने इच्छा व्यक्त की और bhupesh baghel जी ने उन्होंने इनवाइट किया उनको कि आप आइए देखिए। उन्होंने स्वीकार किया कि हम 2-3 दिन का प्रोग्राम बनाएंगे।
तो सीएम bhupesh baghel ही रहेंगे ना आगे भी,
उन्हीं के निमंत्रण पर आ रहे हैं।
यानी जो तो देखिए उन्हीं के निमंत्रण पे जो है इस वक्त पीएल पुनिया से हम खास बातचीत कर रहे थे, एक्सक्लूसिव बातचीत, News State एक्सक्लूसिव बातचीत पीएल पुनिया से कर रहा था। और पीएल पुनिया ने हमसे कहा है कि जो कुछ भी था उसके मद्देनजर जो है अब rahul gandhi अगले हफ्ते छत्तीसगढ़ जाएंगे, वहां पे मुलाकात करेंगे।
बैठक के बाद कयासों का बाजार भी थम गया है। congress नेता भी ऑल is well होने का दावा कर रहे हैं।
कहा जा रहा था कि वो टल गया मामला,
संकट जैसी कोई बात नहीं है, हमारे नेता आएंगे, हमारे कार्यक्रम देखेंगे।
लेकिन क्या माना जाए कि कंटिन्यू bhupesh baghel जी ही करेंगे आगे?
आदरणीय मुख्यमंत्री जी श्री bhupesh baghel जी के ही आमंत्रण में राहुल जी आ रहे हैं छत्तीसगढ़ सरकार की सारी योजनाओं को देखने के लिए। तो ये तो हम सबके लिए सौभाग्य की बात है।
कि बिल्कुल सब कुछ ठीक है पहले की तरह। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने माननीय राष्ट्रीय जो पद हमारे अध्यक्ष रहे हैं, पूर्व के अध्यक्ष रहे हैं, उनको आमंत्रित किया है और उन्होंने आमंत्रण स्वीकार कर लिया है और बस्तर का उनका पहला दौरा अगले हफ्ते लगभग प्रस्तावित है।
लेकिन आपका भरोसा तो bhupesh baghel पे ही है, माना जाए।
भूपेश है तो भरोसा है, वो तो नारा है छत्तीसगढ़ का।
देखिए ये विधायक हैं, भूपेश है तो भरोसा है, और इसी नारे के साथ ये लोग दिल्ली भी आए थे और उसी नारे के साथ कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव खबर है कि bhupesh baghel ही छत्तीसगढ़ के लगातार मुख्यमंत्री ऐसे उनका कार्यकाल चलता रहेगा।
ऐसा लग रहा है कि दिल्ली तक पहुंचा छत्तीसगढ़ का सियासी संग्राम फिलहाल थम गया है। कहीं न कहीं बघेल के काम और विधायकों के साथ ने आला कमान को सोचने पर मजबूर कर दिया है। दिल्ली से मोहित राज दुबे के साथ टीम News State.
और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे संवाददाता मोहित राज दुबे से। और मोहित, आपसे हम जानना चाहेंगे जिस तरह से आज रायपुर पहुंचेंगे सीएम बघेल और उनके साथ साथ बाकी विधायक भी पहुंच रहे हैं, क्या वाकई संतुष्ट हैं वो, खुश हैं कल जो बैठक हुई है?
जी बिल्कुल, कल मैराथन बैठक हुई थी, 4 बजे से बैठक शुरू हुई थी, 7:30 बजे तक ये बैठक चली, 3.5 घंटे से ज़्यादा की ये बैठक रही है। इस बैठक में निचोड़ क्या निकला इस पर सबकी नज़र थी। हमने सबसे पहले बताया था कि उसका निचोड़ ये निकला कि आने वाले वक्त में bhupesh baghel मुख्यमंत्री बने रहेंगे। प्रियंका गांधी ने कहा था कि जिस तरीके से छत्तीसगढ़ मॉडल विकास का जो मॉडल है वो अपने आप में बहुत शानदार है, लिहाजा bhupesh baghel ही कंटिन्यू करें तो बेहतर होगा। और bhupesh baghel ने उसी के बाद आपको बता दूँ कि rahul gandhi को निमंत्रण दिया कि आप छत्तीसगढ़ आइए और छत्तीसगढ़ के विकास के मॉडल को देखिए। वो आएंगे, सबसे पहले उनको बस्तर जाना है, 2 दिनों का उनका दौरा होगा, अलग अलग हिस्सों में घूमेंगे और देखेंगे कि आखिर किस रूप में किस तरीके से छत्तीसगढ़ के भीतर विकास हुआ है। पहली बात। दूसरी बात ये भी आपको बता दें कि rahul gandhi इसी बहाने कम से कम देखेंगे कि bhupesh baghel ने अपने 2.5 साल के कार्यकाल में किस तरीके से महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, किसानों के लिए, खासतौर पर राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत बहुत सारा पैसा किसानों के खाते में गया है, गोबर के माध्यम से किसानों की आय बढ़ाई गई है। तो तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिस पर bhupesh baghel ने काम किया है, तमाम ऐसे इश्यूज और नीतियां बनाई गई हैं जिसमें जो है लोगों को फायदा पहुंचा है। लेकिन इसी सारी चीज़ों का की जो निरीक्षण है वो rahul gandhi करने जाएंगे और देखेंगे कि bhupesh baghel ने अब तक किस रूप में किस तरीके से काम किया है। लेकिन अब जिस तरीके से rahul gandhi के साथ अब तक बैठकों का दौर रहा है, 3 दिनों के भीतर bhupesh baghel को 2 बार आना पड़ा है। और पहली बात ऐसा हुआ है 2.5 साल के मुख्यमंत्रित्व काल के बाद कि अकेले bhupesh baghel दिल्ली नहीं पहुंचे, बल्कि 55 से ज्यादा विधायकों के साथ पहुंचे, 9 से ज्यादा मंत्री यहाँ पे मौजूद थे, निगम बोर्ड के अध्यक्ष यहाँ पे मौजूद थे और सबने यही कहा कि भूपेश है तो भरोसा है और अगर अगला चुनाव लड़ना है तो bhupesh baghel के नेतृत्व में लड़ना होगा। लोकसभा अगर आपको बेहतर ढंग से लड़ना है तो bhupesh baghel के बिना लड़ा ही नहीं जा सकता है। तो तमाम ऐसी बातें थी जिसको लेकर bhupesh baghel का पलड़ा भारी था और भारी होने के नाते ही उनको कंटिन्यू करवाया जाएगा छत्तीसगढ़ के अंदर। जी
बिल्कुल। और मोहित राज, जिस तरह से हमने देखा कि कहीं ना कहीं कल शक्ति प्रदर्शन भी कह रहे थे जो रमन सिंह है इस पूरे मामले को लेकर, और ये उम्मीद जताई जा रही थी कि कुछ हलचल है, कुछ कुछ हो सकता है पार्टी के अंदर, तनाव की स्थिति भी दिख रही थी, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है। और अब rahul gandhi का ये दौरा अगले हफ्ते जो होना है, क्या लगता है ये दौरा क्या संकेत दे रहा है?
देखिए, निश्चित तौर पे जब बैठक हो रही थी और उस बैठक में जो हमारे सूत्र बता रहे थे उसके मुताबिक rahul gandhi का बीच में मूड थोड़ा सा बदला था, लेकिन प्रियंका गांधी ने कहा कि जब मैं आसाम में थी वहां पे हमने लगातार छत्तीसगढ़ के विकास के मॉडल की बात की, जब 2.5-2.5 साल का कोई फॉर्मूला है नहीं तो ऐसे में इस बीच में जब bhupesh baghel को हटाएंगे तो मैसेज क्या जाएगा। तो निश्चित तौर पर bhupesh baghel के साथ प्रियंका गांधी तो खड़ी ही खड़ी थी। इसके अलावा जो रिपोर्ट पार्टी आलाकमान ने मंगाई थी उस रिपोर्ट में सीधे तौर पर यह बात थी कि जो भी योजनाएं लागू की हैं उनका क्रियान्वयन बहुत सही ढंग से bhupesh baghel ने किया, चाहे किसानों की बात हो, लगातार हम कह रहे हैं महिलाओं की सुरक्षा की बात हो, कोरोना प्रबंधन को लेकर भी पार्टी आलाकमान ने एक रिपोर्ट मंगवाई थी जिसमें उनकी तारीफ हुई थी। तो देखिए, जिस तरीके से bhupesh baghel का अब तक कार्यप्रणाली रहा है उसको लेकर पार्टी आलाकमान को तो ये पता था कि बहुत अच्छा काम चल रहा है, तो मुख्यमंत्री कैसे बदला जा सकता है। तो ऐसे में पार्टी आलाकमान के सामने एक चुनौती है अभी भी बनी हुई कि टीएस सिंहदेव की भूमिका छत्तीसगढ़ के अंदर अब क्या होने वाली है, क्या उनके पोर्टफोलियोज बढ़ाए जाएंगे, क्या उनको डिप्टी सीएम बनाया जाएगा। लेकिन वो पोर्टफोलियोज और डिप्टी सीएम की बात से वो इनकार करते हुए कहते हैं कि अगर मुझे मौका दिया जाए तो बतौर मुख्यमंत्री दिया जाए। लेकिन ये भी याद रखना होगा कि अभी भी स्वास्थ्य मंत्री के तौर पर टीएस सिंहदेव हैं और जिस तरीके से लगातार हमने जब उनसे खास बातचीत की थी तो उन्होंने सीधे तौर पे कहा था कि मौका मिलेगा तो मैं कप्तानी करूंगा, लेकिन यहाँ पर जो है कप्तानी अब उनको नहीं मिलेगी। कप्तानी अब bhupesh baghel ही 2.5 साल के बाद जो नेतृत्व है वही करते रहेंगे, वही मुख्यमंत्री रहेंगे। और इसी वजह से छत्तीसगढ़ में सिर्फ एक बार का दौरा rahul gandhi का नहीं होगा, सरगुजा भी जाएंगे, बस्तर भी जाएंगे, दूसरे इलाकों में भी जाएंगे और मॉडल को देखेंगे, छत्तीसगढ़ मॉडल को देखेंगे। और इसके अलावा एक और आपको बात बता दूं कि प्रियंका गांधी ने bhupesh baghel के साथ जो कल बैठक की है, सिर्फ वहां के राजनीतिक हालात को लेकर चर्चा नहीं की, बल्कि प्रियंका गांधी विदेश में थी, वो जब दिल्ली पहुंची तो पहली मुलाकात हुई है bhupesh baghel के साथ, क्योंकि bhupesh baghel उत्तर प्रदेश के चुनाव प्रभारी भी हैं, चुनाव संचालन को देख रहे हैं, प्रशिक्षण दे रहे हैं उन लोगों को जो उन congress कार्यकर्ताओं को जिनको चुनावी मैदान में उतरना है। 2 लाख से ज्यादा लोगों को प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश के भीतर देना है और ये काम bhupesh baghel ही कर रहे हैं। प्रियंका गांधी को पता है कि bhupesh baghel अगर नहीं होंगे तो सही ढंग से उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में उतरा भी नहीं जा सकता है।